Good morning, respective parents and dear students. Welcome you in your English class. Beta, today we learn a new topic that is adjectives. Okay, today we learn about adjective. आज हम adjectives के बारे में पढ़ेंगे। You also learn in previous class about this topic. आपने पिछली क्लास में भी इस टॉपिक के बारे में पढ़ा है। बेटा पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि what is adjectives, adjectives होते क्या हैं, ठीक है। आप हिंदी में विशेषण करते हो ना, उसको क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव इंग्लिश में, ठीक है। एडजेक्टिव वो होते हैं जो किसी चीज़ की विशेषता को बताते हैं। ओके बेटा, विशेषण हिंदी में आप क्या करते हो, विशेषण, ठीक है बेटे। Now we read definition of adjectives. Adjectives are describing words. Adjective क्या होते हैं, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होते हैं जो किसी चीज़ को डिस्क्राइब करते हैं। They are used to describe places, things and animals. ये किस किस चीज़ को, किस किसके लिए यूज़ होते हैं, सॉरी, किसी चीज़ को, किसी पर्सन को, किसी प्लेस को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है, कि वो कैसा है, वह जगह कैसी है, अच्छी है, बुरी है, या ये कोई कुछ किसी ईटिंग थिंग के बारे में है, वो खट्टा है, मीठा है, कोई जानवर काला है, गोरा है, कोई पर्सन अच्छा है, बुरा है, ठीक है, उसको डिस्क्राइब करने के लिए जो वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव्स। ओके बेटा, I hope you understand about adjectives. Okay, now we have some examples of adjective. अब हम इसकी कुछ एग्जांपल्स करके देखेंगे। फर्स्ट है दिल्ली is clean city, ठीक है, दिल्ली क्या है, साफ सिटी है, ठीक है। तो ये देखो, अब दिल्ली के बारे में बताया कि वो कैसी जगह है, तो इसमें जो क्लीन है वो क्या है, adjective. Okay, next we eat fresh food. हम कैसा भोजन खाते हैं, फ्रेश, ताज़ा भोजन खाते हैं, ठीक है। तो ये भोजन के बारे में बता रहा है कि कैसे भोजन को डिस्क्राइब कर रहे हैं ना कि हम कैसा भोजन खाते हैं, तो इसमें फ्रेश जो है वो क्या है, डिस्क्राइबिंग वर्ड है, यानी कि एडजेक्टिव है। The match was interesting, जो मैच था वो क्या था, इंटरेस्टिंग था, ठीक है। तो ये जो है वर्ड वो मैच को डिस्क्राइब कर रहा है। She has five dolls. उसके पास कितनी डॉल्स हैं? फाइव। ये क्या है? Adjective. Akbar was a wise king. तो अकबर कैसा किंग था? वाइस। तो वाइस क्या आ गया? एडजेक्टिव। ओके बेटा, I hope you understand about adjectives. Now in your grammar book chapter number 10 adjectives. Okay, ये आपकी बुक में चैप्टर नंबर 10 है एडजेक्टिव के बारे में, grammar बुक का ये चैप्टर है। आपने इसमें ये पढ़ना है अच्छे से। पहले हम ये जो है पैराग्राफ वो रीड करेंगे, ये जो लाइंस दी हुई हैं। A fox is a wild animal. It looks like a dog with the reddish brown fur, a pointed face and a thick tail. Foxes are very intelligent and cunning. Foxes usually eat rodents, rabbits and birds. ठीक है बेटे, अब आप देखो इसमें कुछ जो है हाईलाइटेड वर्ड है। Highlighted, you know about highlighted words, जो थोड़े से डार्क लेट उसमें दिए होते हैं। जैसे ये थोड़े से लाइट वर्ड्स हैं, ये डार्क हैं, इनको हम बोलते हैं हाईलाइटेड वर्ड्स। ओके, तो ये जो वर्ड्स हैं ये सारे क्या हैं, डिस्क्राइब कर रहे हैं। किसको डिस्क्राइब कर रहे हैं? फॉक्स की क्वालिटीज़ को। ठीक है, जैसे कि वो जंगली जानवर है, वाइल्ड क्या होता है? जंगली जानवर। ठीक है, उसके ऊपर उसका जो बॉडी का कलर है कहता है कि डॉग की तरह होती है, वैसे तो वो उसके ऊपर एक फर होती है जो रेडिश ब्राउन कलर की होती है, उसका पॉइंटेड फेस होता है। ठीक है, उसकी जो टेल होती है वो थिक होती है, वो बहुत ही इंटेलिजेंट होती है, कनिंग होती है। ठीक है, तो ये, ये सारे जो वर्ड्स हैं हाईलाइटेड वर्ड्स वो क्या हैं? एडजेक्टिव्स हैं। ओके बेटा, ठीक है, आप यहाँ पे कुछ और एग्जांपल्स भी पढ़ सकते हो। Jaipur is a beautiful city. ठीक है, Anwar is an intelligent boy. Okay, this is your chapter, chapter number 10, adjective. Now you should try book work worksheet of this chapter, worksheet 1, ठीक है, and also worksheet 2. Okay, you do these exercises, both worksheet 1 and worksheet 2. I will sending you the correct answers of these worksheets, okay, in our next class. Okay, thank you. Have a nice day.